किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने YouTube चैनल स्मार्ट खेती में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे 2021 में लहसुन में तेज़ी आने के कुछ कारणों की। यानी कि 2021 में लहसुन में तेज़ी तो आएगी, लेकिन तेज़ी के क्या कारण रहेगी, तेज़ी कब तक रहेगी, लहसुन को रोके या बेचें, इस साल लहसुन की पैदावार कितनी होगी, साथ ही ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लहसुन का भाव और तेज़ी कब आएगी, इन सभी मुख्य बातों के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। किसान भाइयों, यह वीडियो लंबी ज़रूर हो सकती है, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें ताकि कोई भी जानकारी मिस ना हो। वीडियो को लाइक करें। जो किसान चैनल पर पहली बार आए, नीचे दिए हुए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर लें, पास में जो घंटी आती है उसे प्रेस कर लें। किसान भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो भी मैं आपको जानकारी दूंगा ये मेरे द्वारा संग्रहित की गई और मेरे आंक द्वारा प्राप्त आंकड़ों के अनुसार आपको यह जानकारी दी जाएगी, तो कोई भी निर्णय स्वयं के विवेक से लें। किसान भाइयों, बात करते हैं 2021 में लहसुन के भाव में तेज़ी आने के कारणों की। तो इसमें से पहला कारण आता है कि लहसुन की मांग विदेशों में बढ़ना। जैसा कि किसान भाइयों, पिछले साल यानी कि 2020 में भी लहसुन के भाव में तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन पिछले साल अंतिम सप्ताहों अं, साल के अंतिम महीनों में कोरोना महामारी के कारण उतना अधिक विदेशों में लहसुन का आयात निर्यात नहीं हो पाया था, जिस कारण विदेशों में लहसुन की डिमांड इस वर्ष ज़्यादा देखने को मिल रही है। इस कारण से 2021 में लहसुन के भाव में तेज़ी आने की संभावना बताई जा रही है, क्योंकि पिछले साल कोरोना महामारी और लॉकडाउन के चलते लहसुन का विदेशों में निर्यात नहीं हो पाया था। इस कारण इस साल पूरी तरह से निर्यात खुला है, तो इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है, तो इस कारण भी लहसुन के भाव में तेज़ी की संभावना बताई जा रही है। दूसरा कारण निकल कर आ रहा है कि लहसुन का उत्पादन कम होना और मांग ज़्यादा होना। किसान भाइयों, जैसा कि लहसुन एक ऐसी फसल है जिसको पूरे देश में खाद्यान्न के रूप में उपयोग किया जाता है, जिस कारण इसकी मांग पूरे वर्ष बनी रहती है। लेकिन इस वर्ष किसान भाइयों, लहसुन की पैदावार कम होने की संभावना बताई जा रही है, इस कारण 2021 में लहसुन के भाव में तेज़ी आ सकती है। अब बात करते हैं मुख्य बिंदुओं पर, तो इसमें से पहला आता है कि तेज़ी कब तक रहेगी। किसान भाइयों, यह सवाल थोड़ा कठिन है। किसान भाइयों, लहसुन के भाव में पूरी पूरी सटीक जानकारी देना कठिन है, लेकिन हम कुछ आंकड़ों के आधार पर इस वीडियो में विश्लेषण करने की कोशिश करेंगे। किसान भाइयों, जैसा कि फरवरी महीना चल रहा है, अभी ऊटी लहसुन आठ से नौ हज़ार के पास बिक रहा है, वहीं बढ़िया लड्डू देसी माल सात से आठ हज़ार रुपये बिक रहा है। तो यह भाव अच्छा है, हम इसको मंदी नहीं बोल सकते हैं, अभी तेज़ी ही चल रही है। इसके अलावा फरवरी से मार्च महीने में लहसुन के भाव में थोड़ी मंदी देखने को मिल सकती है। मंदी क्यों आएंगी? क्योंकि सभी किसान भाइयों की फसलें हार्वेस्टिंग पर जल्दी से जल्दी होने वाली हैं, यानी कि सभी किसान भाई फसलों को बाहर निकालने वाले हैं। बाहर निकालने से वो अगर अच्छा भाव रहता है तो उसको मंडियों में बेचेंगे, जिससे मंडियों में मांग के अनुसार पूर्ति बढ़ जाएगी। तो मांग कम होगी और पूर्ति बढ़ने से प्याज के सॉरी लहसुन के भाव में थोड़ा मंदी का सामना करना पड़ सकता है। तो हम बात करते हैं कि तेज़ी कब तक रहेगी, तो यह तेज़ी हमें पूरे फरवरी माह में देखने को मिल सकती है। उसके अलावा मार्च महीने में थोड़ी मंदी नज़र आ सकती है, लेकिन इस साल 2021 में अच्छा भाव किसानों को मिलने की पूरी पूरी संभावना बताई जा रही है। कब तेज़ी आएगी और कौन से महीने में आएगी, इसकी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में पूरे विश्लेषण के साथ देने की कोशिश करूंगा। अब बात करते हैं कि लहसुन को रोके या बेचें। किसान भाइयों, यह सवाल एक स्वाभाविक सवाल है। आपको अपनी फसल को बेचने का अधिकार है, आप अपनी मर्जी के अनुसार अपने लहसुन को बेच सकते हैं। यानी कि अगर आपने ऊटी लहसुन की बुआई की है या आपका लहसुन अच्छी क्वालिटी का मोटा आकार का है और उसको अगर आप मंडियों में व्यापारी उसको आठ से नौ हज़ार तक खरीद सकते हैं, तो आप अपने माल को अभी बेच दें। और अगर आपने अपने लहसुन को अभी बाहर नहीं निकाला है और अगर आप बाहर निकालते हैं उस समय अगर आपको उसका भाव लगभग छः से सात हज़ार रुपये भी मिल जाता है ना, तो आप उसको बेच दें, उसको रोके नहीं, क्योंकि उस समय जो लहसुन होगा वो पूरी तरह से गीला होगा तो उसका वज़न भी डबल होगा। तो डबल होने से आप सात हज़ार के भाव में भी बेचोगे ना तो उसका भाव आपको दस से ग्यारह हज़ार के आसपास पड़ जाएगा, तो डबल फ़ायदा आपको होगा। इसके अलावा अगर आप लहसुन को बाहर निकालते हैं तो उस समय मंदी आ जाती है, जैसे कि लहसुन दो से तीन हज़ार या तीन से चार हज़ार तक बिकने लग जाता है, तो आप उसको थोड़े समय तक रोक सकते हैं, क्योंकि पूरे साल भर का विश्लेषण मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता, वीडियो लंबी हो सकती है। लेकिन तीन से चार हज़ार में आप लहसुन को ना बेचें, क्योंकि आने वाले समय में थोड़ा बहुत सुधार होने की संभावना बताई जा रही है। तो यह यह सवाल का जवाब आप अपने खुद से ढूंढें और आप अपनी मर्जी के हिसाब से अपने लहसुन को स्वयं के विवेक से बेचें। किसान भाइयों, तीसरा बिंदु आता है कि पैदावार कितनी होगी। जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया, इस साल लहसुन की पैदावार कम होने की संभावना बताई जा रही है। कम क्यों होगी? क्योंकि इस साल आपको पता होगा कि कुछ क्षेत्रों में बारिश हुई थी, बारिश के कारण लहसुन में थ्रिप्स का अटैक काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। तो पिछले साल से बुआई ज़्यादा हुई है, लेकिन उत्पादन पिछले साल की तरह ही इस साल भी कम होने की संभावना बताई जा रही है। साथ ही लहसुन की मांग दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। तो सीधे स्पष्ट बात करें लहसुन की पैदावार की, तो पैदावार पिछले साल से 10 से 15 प्रतिशत तक कम होने की संभावना इस वर्ष आंकड़ों के अनुसार बताई गई है। इसके बाद बात करते हैं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार। किसान भाइयों, मैंने एक पहले भी एक कुछ समय पहले आपको वीडियो दिया था कि 2021 में ज्योतिष शास्त्र के आधार पर लहसुन का भाव क्या रहेगा, तो वो वीडियो पूरा सटीक साबित हो रहा है। अभी अच्छा भाव चल रहा है। मैंने यही बताया था कि 2021 में पूरे में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। तो इस वीडियो में बात करते हैं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार।
तो ज्योतिष शास्त्र के आंकड़ों के अनुसार किसान भाइयों, उन्होंने समय नहीं बताया कि इस महीने में तेज़ी आएगी या इतनी तारीख को तेज़ी आएगी, लेकिन उनके अनुसार इस साल लहसुन सारे रिकॉर्ड तोड़ेगा। तो यह बात तो उन्होंने बता दी, लेकिन तेज़ी कब आएगी इसका पूरा पूरा अनुमान लगाना कठिन है। निश्चित तारीख पर हम पूरा भरोसा नहीं कर सकते, यानी कि अगर ज्योतिष शास्त्र कह दे कि अप्रैल महीने में तेज़ी आएगी तो उनके आधार पर हम अपने लहसुन को नहीं रोक सकते, क्योंकि अभी भी भाव तेज़ी चल रही है, अच्छा भाव मिल रहा है। ऐसा तो नहीं कि लहसुन पचास हज़ार के आसपास पहुंच जाएगा, यह पहुंचेगा या, या तो दस हज़ार या दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच, इससे ज़्यादा तेज़ी की संभावना तो कम बनती है। तो पूरे रिपोर्ट के अनुसार ज्योतिष शास्त्र की रिपोर्ट हमें यही बताती है कि 2021 में लहसुन में तेज़ी ही आएगी, यानी कि अच्छा भाव किसानों को मिलता रहेगा पूरे साल भर। तो किसान भाइयों, ये चार पांच बातें जो मैंने आपको बताई, अगर आप इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करें और अधिक से अधिक शेयर करें। इतनी मेहनत से मैं सभी जानकारी आपको अगले वीडियो में और दूंगा, पूरा विश्लेषण करूंगा। साथ ही हम बात करेंगे कि कब तक तेज़ी आएगी और कितनी तारीख को आएगी, इनके बारे में भी मैं अगले वीडियो में पूरी पूरी मेहनत से पूरे आंकड़े जुटा कर लेकर आऊँगा। तो इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आपका हमें सपोर्ट सपोर्ट प्रदान करें। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। जय किसान।